अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम बच्चों की कहानियों की किताबों में देखेंगे कि वो कहानियों की किताबें जो हम सेलेक्ट करते हैं चार से लेकर छः साल तक के बच्चों के लिए, उन कहानियों की किताबों में Themes, Morals और लैंग्वेज की सिलेक्शन कैसी होनी चाहिए जिससे बच्चे रिलेट भी कर सकें, इंजॉय भी कर सकें, सीख भी सकें, स्ट्रेसफुल भी ना हो और उनसे उनकी पक्की दोस्ती हो जाए और वो लाइफ लॉन्ग रीडिंग और लिटरेचर को अपने साथ लेके चल सकें। सो, हमारे सामने सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आ जाती है जब हम लेके आते हैं Themes के ऊपर कि बच्चे जो आपके चार से छः साल तक की उम्र के हैं, कौन से Themes होते हैं जो कहानियों के अंदर मौजूद होने चाहिए और बच्चे उन्हें पढ़ें तो उनको मज़ा आए। सो, हमारे सामने बहुत ढेर सारी चीज़ें मौजूद हैं जैसे कि love, friendship, achievement, association, solidarity, honesty, integrity, death, separation और डिसेबिलिटी। सो ये वैरायटी ऑफ Themes हैं जो हम चार से छः साल तक के बच्चों को कहानियों में इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, जब हम इन Themes को इंट्रोड्यूस करवाते हैं उसके अंदर मेन ओवर आर्चिंग थीम हमेशा ये चीज़ें आती हैं जिसमें इंसानियत से मोहब्बत है, जिसको हम कहते हैं कि ह्यूमन बीइंग से मोहब्बत करना, आपके इर्द गिर्द जो जानवर हैं जो हमारे इन्वायरमेंट का हिस्सा हैं उनसे मोहब्बत करना सिखाना है। और उससे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि आप अपने इन्वायरमेंट को समझ सकें कि जिस आप माहौल में रह रहे हैं उसकी आपके लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और आपने उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कैसे निभाना है। सो ये तमाम के तमाम इंपॉर्टेंट Themes हैं जो हम बच्चों को बताते हैं। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि बच्चे इंसानियत के बारे में सीखें, ह्यूमैनिटी के बारे में सीखें, एनिमल से मोहब्बत करने के बारे में सीखें और अपने इन्वायरमेंट के बारे में सीखें कि उन्होंने अपने इन्वायरमेंट में रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ कैसे आगे बढ़ना है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि हम कहानियों में अमूमन हमें एक थीम मिलता है Morals के ऊपर कि हम बच्चों को एक मॉरलिटी के ऊपर कहानियाँ बताते हैं और बताते हैं कि क्या चीज़ सही है, क्या गलत है, और इसको हम लिटरेचर में एस्थेटिक सेंसिटिविटी का नाम भी देते हैं। सो, बच्चों की लिटरली जो किताबें हैं उसके अंदर कोई भी ऐसी स्टेटमेंट नहीं होनी चाहिए जिसको देख के ऐसा लगे कि आप बच्चे को डिक्टेट कर रहे हैं या ज़बरदस्ती समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और उनको इस तरीके से रिप्रेजेंट करना चाहिए कि बच्चे जब उन Morals को पढ़ें तो उसको सेंस कर सकें, ना कि उनको ये लगे कि उनको बता दिया गया है और अब ये उनके ऊपर इम्पोज हो रहा है। इसकी इंपॉर्टेंट वजह ये होती है कि बच्चे अपने ऊपर इम्पोजिशन इस उम्र के बच्चे कमांड बर्दाश्त नहीं करते या वो उसे सुनना पसंद नहीं करते और उन कहानियों से इम्प्रेस नहीं होते और उनसे अपना रिलेशनशिप बिल्डिंग नहीं करते।
सो, कहानी अगर रिप्रेजेंट की जाए इस तरीके से कि जो आप मोरल मैसेज देना चाह रहे हैं उसकी आपको एग्जाम्पल दें, उसके डिफरेंसेस बताएं, एविडेंस बताएं, कंपैरिजन के थ्रू, रिलेशनशिप के थ्रू, तो बच्चे उस कहानी में आपका मोरल मैसेज अच्छे तरीके से सेंस कर लेते हैं, ना कि वो डिक्टेशन के थ्रू समझते हैं कि बड़ों ने ये बताया है और अब हमें इसे ज़बरदस्ती करना है। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है हमारे सामने कि बच्चों की कहानी की किताबों में लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए। सिंपल होनी चाहिए, डिफिनेटिव होनी चाहिए, वो लैंग्वेज होनी चाहिए जो बच्चे समझ सकते हों, ऐसे नरेशंस हों, ऐसा स्टाइल हो जो बच्चों की वोकैबुलरी, उनकी लैंग्वेज डेवलपमेंट की जो भी माइलस्टोन्स हैं उसके मुताबिक हो। अब आपके सामने चार से छः साल तक का बच्चा है, बच्चा जो है वो आपकी अंग्रेज़ी हो या उर्दू हो या जिस भी ज़बान का लिटरेचर हो, उसके कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस भी पढ़ सकता है, इंजॉय कर सकता है, समझ सकता है। सो हम बच्चों को थोड़े थोड़े कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस या कॉम्प्लेक्स ग्रामर की तरफ ला सकते हैं। आ, सो इस कहानी के अंदर आप जो हैं मज़ेदार किस्म के जुमले भी रख सकते हैं, कुछ ऐसे ग्रामेटिकल टर्म्स भी रख सकते हैं जो बच्चों ने पहले ना सुने हों और वो अब उन्हें सीखना चाह रहे हों। सो लैंग्वेज के डायनामिक्स में एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि लैंग्वेज इस तरीके से रिप्रेजेंट की जाए कि बच्चों को याद रह सकें कि आपने उसमें कौन से कॉम्प्लेक्स ग्रामर के जुमले इस्तेमाल किए हैं, कौन सी टर्म्स यूज़ की हैं। वो तभी मुमकिन है जब आपकी लैंग्वेज में वो वर्ड्स या वो टर्म्स रिपीट हो रही हों या वो तमाम चीज़ें मौजूद हों जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, जैसे कि राइम्ड स्ट्रक्चर है, आ, जैसे कि एसोनिम्स हैं, सिनोनिम्स और एंटोनिम्स मौजूद हों और शॉर्ट सेंटेंसेस मौजूद हों जिनको बच्चे पढ़ भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं और उसको अपनी आम ज़िंदगी में रिपीट भी कर सकते हैं। तो ये वो तमाम एलिमेंट्स हैं जो अगर लैंग्वेज के अंदर मौजूद हों कहानी की किताबों में तो बच्चों की लैंग्वेज डेवलपमेंट में वो उनको हेल्प आउट करते हैं। Thank you so much.